नमस्कार, बहुत स्वागत है दिवाली स्पेशल jyotish zara hatke कार्यक्रम देख रहे हैं। मैं हूं आपके साथ आपका astrofriend santosh santoshi. दिवाली 31 अक्टूबर को मनाई जाएगी रात में। आज हम स्पेशल प्रयोग लेकर के आए हैं दिवाली के लिए, हमारे अपने सभी दर्शकों के लिए, एन ट्वेंटी सेवन भक्ति के दर्शक, jyotish zara hatke दर्शक, astrofriend santosh santoshi के दर्शकों के लिए। क्या रहेगा आज का स्पेशल प्रयोग जो आपको दिवाली के दिन करना है, जो आप रूटीन वाइज करते होंगे, जो आपके यहाँ परंपरागत तरीके से दिवाली पूजन होता है वो तो आप जरूर करिएगा। मैं जब कुछ लेके आऊँगा तो कुछ डिफरेंट तो होगा ही, और आज जो हम आपको डिफरेंट बताने जा रहे हैं इसे आप नोट करके रख लीजिएगा, शेयर करिएगा अपने मित्रों के साथ, अपने फेसबुक व्हाट्सएप ग्रुप आदि में, क्योंकि ये तंत्र है, तंत्र वर्बली नहीं बताते, शेयर किया जाता है। मान्यता के अनुसार तंत्र अगर हम वर्ड वाइज लेके चलते हैं तो यह असर नहीं करता है। क्या रहेगा प्रयोग? आप लोग अपने मित्र को, अपने दोस्त को, अपने रिश्तेदारों को, अपनी बेटी, दामाद, मौसा, जीजा, साला, साली आदि जो आपके क्लोज हैं, जिनका आप कल्याण चाहते हैं, जिनकी खुशियों से आप पर फर्क पड़ता है, उनको आप ये वीडियो जरूर शेयर करिएगा, कल्याण रहेगा। बाकी अपनी अपनी प्रोफाइल पे तो आप शेयर करते ही हैं। तो प्रयोग आइए नोट कर लीजिए क्या करना है आपको। एक काला धागा ले लीजिएगा। मैंने बताया आपको कि हम तंत्र बताने जा रहे हैं, अनोखा तंत्र रहेगा, दिवाली का तंत्र है जिसका लाभ आपको पूरे वर्ष प्राप्त होगा। क्या रहेगा तंत्र? एक काला धागा ले लीजिएगा, लंबाई क्या रहेगी डजेंट मैटर, एक काला धागा ले लीजिए। इसके बाद इस काले धागे में 5 की संख्या में लौंग बांध लीजिए, थोड़ी थोड़ी दूरी पर। जैसे इतना बड़ा धागा है तो यहाँ एक, एक यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ, ऐसे 5 लौंग काले धागे में बांध लें। ठीक, इतना कर लिया। अब जो दिवाली का मुख्य दिया आप प्रज्वलित करने जा रहे हैं, जिस दिए से दिए जला करके पूरे घर में सजावट किया जाता है, जिस दिए पर, जिस दिए को घी का दिया भी कहते हैं, मतलब वो सबसे बड़ा होता है, मुख्य दीपक दिवाली में वही होता है, मुख्य पूजन उसी से होता है। उस दिया के चारों तरफ इस लौंग बंधे धागे को लपेट दीजिए। ठीक, अब इसके सम्मुख बैठ जाइए और बैठ करके एक माला बगलामुखी मंत्र, मंत्र क्या है स्क्रीन पर भी देख लें आप। ओम ह्लीं बगलामुखी मम सर्व शत्रूणाम वाचम मुखम पदम स्तंभय स्तंभय जिह्वाम कीलय कीलय बुद्धिम विनाशय विनाशय ह्लीं ओम स्वाहा। इस मंत्र का एक माला 108 बार सबसे पहले जाप कर लीजिए। इतना कर लिए कोई बात नहीं, ठीक, 5 से 7 मिनट लगेगा।
फोन ऑन साइड में रख दीजिएगा, ये नहीं कि फोन में बार बार देखे जा रहे देखे जा रहे देखे बाद में थोड़ी देर के लिए, साल भर का बात है भाई, कर लीजिए। इसके बाद इस धागे को वहां से निकाल लीजिए, लौंग बंधे धागे को अब वहां से दिए के पास से हटा लीजिए। आपके घर के दक्षिण पश्चिम दिशा, ध्यान दीजिएगा मैं बात कर रहा हूं साउथ वेस्ट, कंपास लगाइए देख लीजिए साउथ वेस्ट किधर पड़ता है। ईशान के जस्ट अपोजिट वाली दिशा, नैऋत्य दिशा, जो राहु की दिशा होती है, वहां पर एक छोटी सी कोई लोहे की कील ठोंकिए, राहु को जागृत कीजिए और इसे वहीं पर बांध दीजिए, छोड़ दीजिए। बस दिवाली की रात भाई साहब अगर इसे आपने कर लिया, आ हा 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 हा, लॉजिक के साथ बताया है मैंने, मेरा बनाया हुआ प्रयोग है, मां सरस्वती की कृपा से कोई चुरकट इसे चुराएगा तो उसकी मस्तिष्क में कुंठा आ जाएगी, वह सन्निपात, वो पागल हो सकता है। तो मेरा ये इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है, इसलिए सुन जो भी ज्योतिषी रहे हैं, मेरे नाम के साथ, मेरी आवाज़ के साथ इसको आप कहीं भी शेयर करिए, मुझे कोई ऐतराज नहीं है। अपना बना के शेयर करेंगे तो मुझे ऐतराज, और मुझे ही नहीं प्रकृति को भी ऐतराज होगा। और प्रकृति जब ऐतराज करती है तो मैं इस प्रयोग को कीलित करता हूं। मैं भारद्वाज गोत्रीय ब्राह्मण संतोष उपाध्याय पुत्र श्री सूर्यमणि उपाध्याय इस प्रयोग को कीलित करता हूं। कोई चुरकट इसे अगर चुराता है तो उसके मस्तिष्क में सन्निपात आएगा, वह दिमागी रूप से विक्षिप्त हो जाएगा, पागल हो जाएगा। मत चुराइएगा। ये हमारे प्रिय दर्शकों के लिए है जो हमें फॉलो करते हैं, जो हमें इतने सालों से प्यार दे रहे हैं, उनके लिए हमने ये प्रयोग बताया है। बना करके आप इसे करें और अपने घर को सदा सर्वदा के लिए निगेटिव एनर्जी से, राहु के दोषों से, तंत्र क्रियाओं से सुरक्षित करें। भाई साहब कभी असर नहीं करेगा, पड़े रहने दीजिएगा वहीं पे, कभी खुल के गिर जाए तो फिर बांध दीजिएगा, पड़े रहने दीजिएगा। अगले साल फिर इसको निकाल कर नया बनाइएगा और अगले दिवाली में इसको निकाल कर किसी पौधे के नीचे डाल दीजिएगा। एक साल ये पांच लौंग, काला धागा और बगलामुखी का मंत्र और उस दिए का प्रभाव आपके घर के समस्त निगेटिविटी को दूर कर देगा।
तो दिवाली की बहुत सारी हार्दिक शुभकामनाएं। कार्यक्रम को दबाकर शेयर करें। कर भला तो हो भला। हैप्पी दिवाली। नमस्कार।
आचार्य विश्व प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य संतोष संतोषी जी ने अपने तेरह वर्षों के कठोर रिसर्च के बाद आप सबके खुशहाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार, ग्रहदीप। समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीप आप सबके जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला सकता है। कैसी भी दशा, कैसा भी ग्रहों का हो दुष्प्रभाव, बस एक ग्रहदीप आपके जीवन को भर देगा खुशियों से। हर समस्या के लिए अलग अलग ग्रहदीप, जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रह दीप, व्यापार के लिए बुध ग्रह दीप, संतान के लिए संतान गोपाल, धन हेतु महालक्ष्मी, कर्ज कोर्ट विवाद मंगल ग्रह दीप, मॉडलिंग और एक्ट्रेस बनने के लिए शुक्र ग्रह दीप। तो अगर आपको भी खुशियों की चाह है, मंगवाइए अपना खास ग्रह दीप। दीप एक, खुशियां अनेक।